प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
दुनिया की चिंता को छोड़ो, आगे ही बढ़ता ही चल, पाएगा शांति आराम, जीवन मिलेगा तुम्हें। दुनिया की चिंता को छोड़ो, आगे ही बढ़ता ही चल, पाएगा शांति आराम, जीवन मिलेगा तुम्हें।
आज का संदेश प्रभु के दास टीवी एंटनी अंकलेश्वर से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
जय मसीह की। आज का मनन के लिए यूहन्ना रचित सुसमाचार दूसरे अध्याय की उन्नीसवीं आयत पढ़ने के लिए मैं चाहता हूँ। यूहन्ना रचित सुसमाचार दूसरे अध्याय की उन्नीसवीं कलम। यीशु ने उनको उत्तर दिया कि इस मंदिर को ढा दो और मैं उसे तीन दिन में खड़ा कर दूंगा। इस भाग में हम इस प्रकार देखते हैं, दूसरे अध्याय की तेरहवीं आयत से बाईसवीं कलम तक एक बातों को यहाँ हम तो समझाते हैं। प्रभु यीशु मसीह मंदिर में गए, वो समय पर यहूदी लोगों का मंदिर है, वो मंदिर में गया तो प्रभु यीशु मसीह ने वहाँ इस प्रकार देखा, वहाँ लोग व्यापार करते हुए देखा, धंधे करते हुए देखा, कबूतरों, भेड़ बकरियों और इस प्रकार की जो बिजनेस प्रभु यीशु मसीह ने वहाँ देखा। ये प्रभु का हृदय में बहुत दुख हुआ। कारण है कि पुराना नियम में लिखा है, जो मेरा पिता का जो भवन है प्रार्थना का घर बनेगा, लेकिन इस समय पर प्रभु यीशु मसीह ने उस मंदिर में परमेश्वर के भवन में आए तो वहाँ कोई आत्मिक बातों को देख नहीं पाया, पूरे और शैतानिक बातों को देखा। तो प्रभु ने एक खोड़ा बनवा कर वहाँ का जितने धंधे करने वाले लोग हैं वो लोगों को सब भगा दिया। तो यहूदी लोगों ने यीशु मसीह को पूछा, इस पर यहूदियों ने उससे कहा, तू जो यह करता है तो हमें कौन सा चिन्ह दिखाता है? ये सारे बातें तुम करते हैं तो क्या बातों को तुम दिखाना चाहते हैं? तो प्रभु यीशु मसीह ने इस प्रकार कहा, जो इस मंदिर को तुम लोग ढाल देगा, मैं तीसरे दिन को उसमें खड़ा करेंगे। लेकिन ये लोगों ने गलत रीति से बातों को समझा। प्रभु यीशु मसीह अपने शरीर का मंदिर का बारे में समझाया। इसके लिए हम इस बाग से चार मंदिर का बातों को हम दे सकते हैं। एक बात है यहूदी लोगों का मंदिर वो समय पर यरूशलेम में था, और दूसरा है प्रभु यीशु मसीह का शरीर रूपी मंदिर। नए नियम के अनुसार और दो मंदिर का बारे में हम देखते हैं। अपने शरीर का बारे में, प्रत्येक जन का शरीर एक मंदिर है और जितने लोग उस मंदिर हो गया है वो लोग एकत्र होता है, वो जगह में परमेश्वर का आत्मा वास करता है। ये पन, ये तो परमेश्वर का एक मंदिर है, हम चर्च मंडली कलीसिया कहते हैं। प्रभु हमको सहायता करें। प्रभु यीशु मसीह ने इस प्रकार कहा, इस देह जो मंदिर है उसको दाग दे तो मैं तीसरा दिन उसमें खड़ा होगा। तो हम देखना, प्रभु यीशु मसीह को लोगों ने सूली पर चढ़ाया, तो तीसरा दिन प्रभु यीशु मसीह पुनरुत्थान होकर उस मंदिर को खड़ा किया। प्रभु यीशु मसीह में पवित्र आत्मा का पूर्ण वास को हम दे सकते हैं। दूसरी बात हम देखते हैं और अपने शरीर एक मंदिर रूप में हम दे सकते हैं। इसके लिए पहले कुरिन्थी अध्याय छः और उन्नीसवीं कलम में, क्या तुम नहीं जानते कि तू तुम्हारी देह पवित्र आत्मा की मंदिर है जो तुम में बसा हुआ है। शरीर एक मंदिर रूप में है और कलीसिया का रूप में भी हम देखते हैं और कलीसिया भी एक मंदिर रूप में पहले कुरिन्थी तीसरा अध्याय की सोलह आयत में हम देखते हैं। क्या तुम नहीं जानते हैं कि तुम परमेश्वर का मंदिर हो और परमेश्वर का आत्मा तुम में वास करता है। इसके लिए इस प्रकार की बातों को हम देखते हैं। एक व्यक्ति में प्रभु यीशु मसीह आते हैं तो प्रभु यीशु मसीह का आत्मा आएगा तो वो व्यक्ति परमेश्वर का मंदिर हो जाता है। वो मंदिर हो गया तो क्या होता है मंदिर में? वो मंदिर में प्रार्थना होता है, बाइबल का वचन पढ़ते हैं, वचन सुनते हैं, आराधना करते हैं और वो मंदिर से जो परमेश्वर चाहते हैं और ये सारे बातें निकलना शुरू होता है। आप इस प्रकार इस मंदिर बन गया क्या नहीं? नहीं तो आप यीशु मसीह को अपने जीवन में ग्रहण करें। दूसरी बात हम देखते हैं, प्रभु यीशु मसीह मंदिर को शुद्ध करने के लिए आए।
हमारा व्यक्तिगत जीवन में, कलीसिया का जीवन में प्रभु यीशु मसीह मंदिर को सफाई करना चाहता है। अगर आपका जीवन में अनुचित बात है जो योग्य नहीं है तो ये बातों को और दूर करें। कोई नशा जीवन या कोई मदिरा या कोई दारू जिस प्रकार की परमेश्वर की इच्छा नहीं है, इस प्रकार की बातें हैं तो आप दूर कीजिए और आपका शरीर रूपी जो मंदिर है आप संभालिए। और कलीसिया में भी ये बात हम दे सकते हैं। कलीसिया में प्रभु का जो मंदिर है उसमें अशुद्ध वस्तु आने नहीं प्रभु देता है। अगर उस प्रकार की बातें होते हैं तो और प्रभु उसको शुद्ध करता है। कभी वेदनाजनक बातों से प्रभु शुद्ध करता है और मंडली को परमेश्वर को और शुद्ध मिलना है। और एफेसों का पत्री में हम देखते हैं वो कलीसिया जो स्त्री का रूप में वर्णन किया है और शुद्ध करके और परमेश्वर पिता का पास में एक कन्या का रूप में प्रभु वहाँ ले जाने के लिए चाहता है। इसके लिए प्रभु हमारे जीवन में, व्यक्तिगत जीवन में, हमारा जो कलीसिया का जीवन में, और प्रभु ये चाहते हैं कि हम शुद्ध हो के जिए। प्रभु उस यहूदी लोगों का मंदिर को शुद्ध किया, लेकिन वो लोग वापस उस धंधे व्यापार को चालू किया, लेकिन वो मंदिर को नाश कर दिया। और कुछ साल का बाद में यहूदी मंदिर वो लोगों को नष्ट हो गया। अभी भी वो लोगों का मंदिर नहीं है, लेकिन प्रभु इस प्रकार के एक मंदिर बनाया, अपने शरीर एक मंदिर रूप में खड़ा करे, साथ साथ में कलीसिया को खड़ा करे, जो सारे दुनिया में प्रभु में जो विश्वास करता है वो सारे लोगों को मिलकर एक मंदिर होता है। दूसरी बात है और स्थानिक कलीसिया मंडली वो भी एक परमेश्वर का मंदिर है। हम इस दिनों में हम और इस दो मंदिरों को हम शुद्ध करेंगे और शुद्ध का साथ में जिएंगे। एक तो हमारा शरीर का जो मंदिर है, दूसरी बात है और कलीसिया को हम शुद्ध में रखेंगे। प्रभु आने तक प्रभु हमको सहायता करे। आमीन।